आप लोगों को प्रोग्रामिंग सिखाने के लिए बनाया है बट डिरेक्टली प्रोग्रामिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ टॉपिक्स बताना चाता हूं जो आपके लिए इंपोर्टेंट है आपको पता होने चीए The topics are first why we should learn programming, history of computers, history of programming and categories of programming and computer languages. So let's start with our first topic that is why we should learn programming. हमें programming सीखने क्यों चाहिए? Programming से हम अपनी day-to-day life better बना सकते हैं कैसे? आपने एक चीज़ तो notice कि होगी कि हम अपने daily routine में कितने gadgets यूज़ करते हैं जैसे टीवी, refrigerator, AC, washing machines, microwave ovens, mobile, computer, laptop, etc. और आज के दिन ज्यादातर चीज़े automatic भी हैं जैसे आप AC का temperature अपने according सेट कर सकते हो then washing machine, कपड़े डालो, timer set करो, अपने आप wash होते रहेंगे आपको कोई भी dish बनानी है, microwave oven में dish को रखो timer set करो, वो dish अपने आप ready हो जाएगी तो ये सारी चीज़े automatically काम कैसे करती है because of programming अगर हम थोड़े upper level की बात करें जैसे cars, metro trains, aeroplanes, satellites, robots इन में भी programming बहुत ज़्यादा यूज होती है और आप सब को पता है कि इन सभी चीज़ों ने हमारे day to day life को कितना ज़्यादा advanced बना दिये तो programming के थूँ हम अपने day to day life better and advanced बना सकते है then next point programming हमें सिखाती है कि हम किसी भी problem को logically कैसे solve कर सकते है कैसे दखो पहले हमें अगर किसी से बात करनी होती थी कोई message convey करवाना होता था तो letters के थूँ करते थे बहुत ज़्यादा time लगता था बट आज के दिन अमनोग mobiles and emails के थूँ बहुत जल्दी message convey करवा सकते है then another example पहले हमें bus, railway, theatres में अगर seats book करवानी होती थी तो खुद जाना पड़ता था बहुत बार हमें seats full भी मिलती थी बट आज के दिन आप घर बैठे ही seats के information ले सकते हो और उनके book भी करवा सकते हो now another example पहले हमें कोई भी समान खरीदना होता था तो हमें वहाँ जाना पड़ता था billing के लिए लंबी चोड़ी line में लगना पड़ता था बट आज के दिन आप घर बैठे ही समान घर पर मंगवा सकते हो flip card, amazon जैसे website से तो ये सारी की सारी problems हमने logically solve कर दी तो programming के थुरू हम अपनी problems को logically solve कर सकते हैं then third point programming के थुरू हम अपने आपको entertain भी कर सकते हैं कैसे देखो आप लोग mobile और computer पर इतने सारे games देखते हो internet पर, youtube पर इतनी comedy videos और देखते हो movies देखते हो तो ये सारी चीज़े जो हैं ये programming के थुरू ही होती games programming के थुरू बनती हैं websites में भी programming use होती तो programming के थुरू हम अपने आपको entertain भी कर सकते हैं then next point programming के थुरू हम softwares, websites, mobile applications develop कर सकते हैं and last point is programming के थुरू हम बहुत तरीकों से पैसे भी कमा सकते हैं कैसे देखो आज के दिन companies में programming के बहुत ज़्यादा jobs है and salary package भी काफी अच्छा मिल जाता है तो programming सिखकर आप companies में job कर सकते हो but अगर आप company में job नहीं करना चाते हैं तो आप घर बैठे ही online projects मंगवा सकते हो काफी सारी websites है इसके लिए जैसे freelancer, upwork तो यहां से आप online projects लो और projects पर काम करके पैसा कमा सकते हो then अगर आपके पास कोई creative idea है तो आप घर बैठे ही उस idea को implement करो कोई भी अच्छी website या software या mobile application develop करो और उसको online कर दो तो in future वो आपको पैसा भी कमा कर देगा और आपको famous भी बना सकता है तो यह थे हमारे पास main points हमें programming क्यों सीखनी चीए आपको हमारे यह वाला tutorial कैसा लगा comments में जरूर बताए अपनी feedback हमें provide करें Thank you